हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं GELL-MANN NISHIJIMA formula. इससे पहले मैं स्ट्रेंज पार्टिकल की वीडियो अपलोड कर चुका हूं, जिसने वो नहीं देखी है पहले वो देख लीजिए, उसके बाद अगर आप इस लेक्चर को अटेंड करेंगे तो आपको बेटर समझ में आने वाला है। तो शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। इससे प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं कि मिड ट्वेंटी सेंचुरी पर कॉस्मिक रे एक्सपेरिमेंट के दौरान स्ट्रेंज पार्टिकल डिस्कवर हुए थे, जिनके लिए एक quantum number डिफाइन किया गया जिसे स्ट्रेंजनेस बोलते हैं। उस स्ट्रेंजनेस की वैल्यू फाइंड करना थोड़ा डिफिकल्ट था। उसे फाइंड करने के लिए जेलमैन और निशिजिमा दो अलग-अलग हमारे चाइनीज साइंटिस्ट हैं, उन्होंने FORMULA दिया जो आपका है Q equals to I three plus B plus S by two, where Q is charge on particle, charge जो कि प्लस माइनस या फिर न्यूट्रल हो सकता है। I three आपका है third component of, third component of isospin, B आपका baryon number, baryon number और आपका एस है strangeness, strangeness. तो उस फॉर्मूले की हेल्प से हम स्ट्रेंजनेस कैलकुलेट कर सकते हैं। Charge, third component of isospin, strangeness and baryon number. इसके लेक्चर ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, आप जाकर देख सकते हैं। ये B plus S जो है baryon number plus strangeness को हाइपर चार्ज ही बोलते हैं, इसको हम आने वाले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो उसका एक नया FORMULA बन सकता है Q equals to I three plus Y by two, जब Y जो है ये है हाइपर चार्ज। अब एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम इस फॉर्मूले के according. Calculate the strangeness for singlet particle omega. हमें दिया है जो ओमेगा पार्टिकल उसकी मल्टीप्लिसिटी वन है। FORMULA हमारे पास है Q equals to I three plus B plus S by two. तो पहले हमें निकालना पड़ेगा isospin का थर्ड कंपोनेंट। isospin का थर्ड कंपोनेंट फाइंड करने के लिए पहले हमें isospin निकालना पड़ेगा। isospin का मल्टीप्लेट के साथ रिलेशन होता है m equals to two I plus one. Multiplicity यहां पर है वन दी हुई है आपको, तो two I plus one, one से वन कैंसिल, तो आपका जो isospin है वो जीरो आ जाएगा। और आप जानते हो अगर isospin की वैल्यू आई है तो जो उसका थर्ड कंपोनेंट होता है वो minus I two plus I, सभी वैल्यू इसके बीच में जो भी है जिनके बीच में वन वन का डिफरेंस होना चाहिए वो आ जाती है। अगर isospin ही जीरो आ गया तो थर्ड कंपोनेंट भी क्या आएगा, जीरो जीरो ही आएगा थर्ड कंपोनेंट भी, ठीक है। अगर isospin ही जीरो आ गया तो सभी वैल्यू जीरो जीरो बन जाएंगी, <clears throat> क्योंकि माइनस जीरो भी जीरो ही होता है और प्लस जीरो भी जीरो ही होता है। तो isospin का थर्ड कंपोनेंट जीरो आ गया, जीरो आ गया। अब बात करें ओमेगा की। ओमेगा पार्टिकल जो होता है ये होता है। और उसका जो एंटी पार्टिकल होता है ओमेगा बार या ओमेगा पॉजिटिव उसको हम कह सकते हैं। ओमेगा नेगेटिव पर जो पार्टिकल है नेगेटिव चार्ज होता है, उसके एंटी पार्टिकल पर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो Q की बात करें तो Q हमारे पास हो गया minus one, Q minus one हो गया। isospin का जो थर्ड कंपोनेंट है वो हो गया जीरो। सिंस ओमेगा जो है, ओमेगा जो है ये baryon है, ये baryon है, और baryon के लिए baryon number जो होता है वो प्लस वन होता है, और एंटी baryon के लिए माइनस वन होता है। जिनके ऊपर साइन नेगेटिव होगा उसके लिए baryon number प्लस वन होता है, तो इनकी वैल्यू पुट कर दे। Q हमारे पास हो गया minus one, I three zero, baryon number हो गया प्लस वन, स्ट्रेंज हमें निकालनी है, और बाई टू हो गया। तो टू के इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो minus two equals to one plus S, तो इसको इधर भेजेंगे तो एस इक्वल्स टू आ जाएगा minus two minus one equals to minus three. तो मीन्स जो ओमेगा ओमेगा माइनस पार्टिकल है उसकी स्ट्रेंजनेस माइनस थ्री होगी। अब बात करें इसके एंटी पार्टिकल की, omega omega minus, omega minus कह सकते हो। तो मल्टीप्लिसिटी तो वन ही रहेगा, चार्ज प्लस वन हो जाएगा और I_3 जीरो रहेगा, क्योंकि ये सिंगलेट पार्टिकल है तो जीरो रहेगा। तो चेंज क्या होने वाला है कि ये जो है ये प्लस का वन हो जाएगा और isospin जीरो रहेगा, और baryon number प्लस वाले के लिए होता है माइनस, और baryon number की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, तो baryon number की जगह माइनस वन रख देंगे, ठीक है। तो Q प्लस हो गया और baryon number माइनस हो गया, सॉल्व कर दो। टू का इधर मल्टीप्लाई का तो प्लस का दो हो जाएगा, यहाँ माइनस माइनस का वन होगा, तो माइनस ये प्लस का दो माइनस के वन को इधर भेजोगे तो प्लस का वन हो जाएगा, तो प्लस थ्री आ जाएगी। तो मीन्स जो ओमेगा पार्टिकल था उसका जो स्ट्रेंजनेस आ गई वो आ गई माइनस तीन, और ओमेगा प्लस की जो स्ट्रेंजनेस आ गई वो आ गई प्लस तीन। तो आप कह सकते हो कि पार्टिकल की स्ट्रेंजनेस और एंटी पार्टिकल की स्ट्रेंजनेस अपोजिट होती है, एक की अगर पॉजिटिव होगी तो दूसरे की क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। तो आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ।